ये देखिएगा यम्मी टेस्टी सोयाबीन बरी से बने हुए कोफ्ते, जो कि बहुत हेल्दी एंड बहुत टेस्टी हैं। प्रोटीन का सबसे बढ़िया स्रोत है सोयाबीन की बरी। तो चलिए देखते हैं ये कैसे बने हैं। आ, बहुत healthy and tasty. Hello everyone, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं सोयाबीन की बरी। तो ये देख सकते हैं, एक बाउल हमने ले ली है सोयाबीन की बरी, जिसको हमने दो मिनट के लिए थोड़ा अधिक पानी में बॉयल कर लिया था, तो वो सॉफ्ट हो गए हैं। ये दो टमाटर, ये चार से पाँच कलियाँ लहसुन की, क्योंकि ठंड का सीज़न है तो लहसुन की कलियाँ थोड़ा ज़्यादा होगी तब भी कोई दिक्कत नहीं। और हमने ले लिया एक इंच अदरक का टुकड़ा और ये चॉप किया हुआ ले लिया है प्याज। और गाइस एक बात और, दो ग्लास पानी में डालकर सोयाबीन की बरी को हमने दो मिनट के लिए बॉयल कर लिया था अच्छे से। तो देखिए बॉयल करने के बाद ये हमने ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड कर लिया है दरदरा। तो आप देख सकते हैं इस तरह से पेस्ट बन गया है कि बहुत ज़्यादा पेस्ट भी नहीं है और बहुत ज़्यादा बड़ा बड़ा जंक्स, बड़े बड़े जंक्स भी नहीं है। तो दरदरा कर लिया है। पानी को बिल्कुल स्क्रीज कर देना है, सोयाबीन की बरी में पानी बिल्कुल ना रहे। तो ये देखिए जो हमने खड़े मसाले लिए थे, जो प्याज वगैरह, तो वो भी हम डालकर चॉप कर लिया है हमने। और टमाटर को भी अलग हमने ग्राइंड कर लिया है। आप चाहें तो सभी चीज़ों को पेस्ट भी बनाकर ले सकते हैं। तो ये देखिए हमने अपनी बरी ले ली है। गाइस इसमें पानी निकालना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर मॉइस्चर अधिक रहेगा तो इसमें बेसन भी अधिक लगेगा, जो कि हमने ले लिया। देखिए दो बेसन, दो स्पून बेसन लगा है हमारा, और हमने दो स्पून डाल दिया है प्याज का पेस्ट और ड्राई इंग्रेडिएंट, जो कि हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर स्वाद के अनुसार। और अब हम डालेंगे धनिया पाउडर। देख सकते हैं गाइस, देखिए पानी निचोड़ना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि पानी अधिक होगा तो बेसन की मात्रा ज़्यादा लगेगी, जिससे कि हमारे कोफ्ते जो होंगे हार्ड बनेंगे। ठीक है, तो हमें सिर्फ बेसन इतना ऐड करना है कि उसमें एक बाइंडिंग आ जाए, बस इतना ही हमें बेसन ऐड करना है। तो स्वाद के अनुसार अब हम डालेंगे नमक। नमक लास्ट में ही डालना है। तो ये देखिए स्वाद के अनुसार नमक डालकर हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से अब हम छोटे-छोटे पोर्शन लेते हुए बॉल्स के तरह कोफ्ते बना करके रेडी कर लेंगे इस तरह से। तो आप देख सकते हैं कि ये सारे कोफ्ते हमारे बन करके तैयार हो गए हैं। इसमें बहुत ज़्यादा, अगर आपने पानी सही मात्रा में निकाल दिया है तो बहुत ज़्यादा इसमें कोई इंग्रेडिएंट ज़्यादा नहीं लगता है, बेसन वगैरह ज़्यादा नहीं लगता है, बस दो स्पून से आपका हो जाएगा। तो इस तरह से देखिए डाल कर देख लेंगे, अगर हमारा तेल में जा कर के बिखर नहीं रहा है, वैसे तो ये बिखरता नहीं है, फिर भी अगर पानी मात्रा ज़्यादा होगी तो ये बिखर भी सकता है। तो एक डाल कर देख लेंगे अच्छे से। देखिए कुक हो गया था। तो अब हम क्या करेंगे, इसी तरह से सारे कुक कर लेंगे। फ्लेम इसकी लो, ना बहुत लो हो और ना बहुत हाई, यानी मीडियम फ्लेम पर ही इसे हमें कुक करना है। तो ये देखिए हल्के हाथों से ऐसे चलाते हुए हम कुक कर लेंगे, गोल्डन ब्राउन कर लेंगे और इनको हम निकाल कर रख लेंगे। तो देखिए निकाल कर हमारे कुक हो गए, निकाल कर रख लिए। ऑयल हमने कर लिया थोड़ा, तो इस तरह से देखिए हमने एक्स्ट्रा ऑयल था वो निकाल कर रख लिया है और हमने थोड़ा सा ऑयल कर लिया है अपना ग्रेवी बनाने के लिए। तो इसमें हम डाल देंगे हाफ टेबल स्पून ज़ीरा, दो तेज़पत्ता जिनको हमने तोड़कर डाल दिया है। और अब इसमें हम डालेंगे वही चॉप किए हुए प्याज, लहसुन और अदरक। इसको फ्राई कर लेंगे अच्छे से। और अब इसमें हम टमाटर प्यूरी ऐड करेंगे, जो हमने टमाटर पीस करके रखा था ग्राइंड करके, उसे ऐड करेंगे। और अब इसमें हम धनिया पाउडर डाल रहे हैं, वही बेसिक ड्राई मसाले डालने हैं, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है। तीखा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। और अब ये डाल रहे हैं नॉर्मल मिर्च पाउडर रेड वाली, तो इसको हम डालते हुए भून लेंगे। और देखिए इसको थोड़ा सा ड्राई लग रहा है तो मसाले जले नहीं, इस वजह से हमने थोड़ा सा दो दो स्पून पानी ऐड कर दिया है, जिससे कि ये अच्छे से फ्राई हो जाए और हमारे मसाले जले ही नहीं। अब हम डाल लेंगे थोड़ा सा नमक, जिससे कि प्याज वगैरह जल्दी से भुन जाए, क्योंकि प्याज में नमक पड़ जाता है ना तो प्याज अपना मॉइस्चर छोड़ देता है तो जल्दी भुन जाता है। तो देखिए भुन गया है, ऑयल भी आने लगा है। इसमें हम डाल देंगे एक कटोरी पानी। आपको जितना पानी, जितनी थिक ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे और इसको बॉयल आने तक कुक कर लेंगे चलाते हुए। ये देखिए बॉयल आ गया है अच्छे से। तो इसको हमने दो मिनट पका लिया है पानी ग्रेवी को थिक होने तक। अब हमने बॉल्स आए, कोफ्ता बॉल्स डाल देंगे और इस तरह से चला देंगे। तो इसको हम एक मिनट के लिए पका लेंगे इसी ग्रेवी में। उसके बाद लगभग पाँच मिनट के लिए हम ऐसे ही सब्जी को उसी बर्तन में छोड़ देंगे। और उसके बाद देखिए पाँच मिनट हो चुका है, तो अब इसमें हम ग्रीन धनिया ऐड करेंगे और इसको सर्व करेंगे। तो देखिए गाइस पाँच मिनट के बाद ये कैसा हो गया। तो ये देखिए सर्व कर रहे हैं हम अपना। तो देखने में ही कितना अच्छा और कितना यम्मी लग रहा है, टेस्टी एंड डिलीशियस, जो कि खाने में बहुत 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 अच्छा लगेगा सभी बच्चों को और सेहत से।
बच्चों को और बड़ों को सभी को अच्छा लगने वाला है। तो घर में कोई गेस्ट आए हों तो उनको भी ये बना करके सर्व करें तो वो भी देखते ही रह जाएंगे कि आपने होटल स्टाइल कैसे बना कर रख ली इतनी अच्छी सी रेसिपी। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो हमारी तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें और अपने कमेंट हमें ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.